हे गाइस दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ GSTR-2B को कैसे यूज़ करना है। पोर्टल पे एक नया फॉर्म आ गया GSTR-2B, तो कैसे आप इसको मैच कर सकते हैं या कैसे आप इसका यूज़ करके अपने रिटर्न को प्रिपेयर कर सकते हैं या रिकन्सिलेशन कर सकते हैं या जो भी मिस्टेक है उसको आप ठीक कर सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ लाइव पोर्टल पे कैसे आपको ये यूज़ करना होगा। इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। We start pen drive courses. तो दोस्तों इन सभी कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं। 20% का ऑफ चल रहा है अभी सभी पेन ड्राइव कोर्सेज पे, जो कि ऑफर वैलिड है 30 सितंबर तक। ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कीजिए या फिर इस वेबसाइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों मैं आ गया ये GST portal पे, Login कर लेंगे और यहाँ से आपको जाना होगा रिटर्न डैशबोर्ड पे। रिटर्न डैशबोर्ड पे जाने के बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा रिटर्न पीरियड। जुलाई से ये फॉर्म आ चुका है तो आप यहाँ से ले लेंगे 2021 और यहाँ से ले लेंगे जुलाई। क्लिक करेंगे सर्च पे तो आपको यहाँ पे एक नया फॉर्म GSTR-2B देखने को मिल जाएगा। ये ऑटो ड्राफ्ट एक ITC statement है। व्यू पे क्लिक करना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद ये फॉर्म जो है वो खुल के आ जाएगा सामने। इसकी summary दिखेगी आपको। सबसे पहले टेबल में है summary. Summary के अंदर ITC अवेलेबल। अब आपको यहाँ पे ITC अवेलेबल की डिटेल दिखती है। सबसे पहले पार्ट ए है। पार्ट ए के अंदर देख सकते हैं ITC available credit may be claim in relevant heading in GSTR-3B। अब यहाँ पे क्रेडिट जो है वो GSTR-3B के अंदर क्लेम किया जा सकता है इस हेडिंग के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑल अदर ITC के अंदर मेरा यहाँ पे जो ITC है वो बी टू बी इनवॉइस का एक सौ इक्कीस रुपये पचास पैसे का है, ठीक है। बी टू बी पे क्लिक करेंगे तो आपको इनवॉइस की इनवॉइस लेवल पे जो डिटेल्स है वो पता चल जाएगी कि इनवॉइस लेवल पे क्या क्या डिटेल है, किसका ITC है आप, ठीक है। आप यहाँ से इसकी excel summary भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल मिल रही है। ये डॉक्यूमेंट वाइज डिटेल है। Supplier वाइज चाहिए तो Supplier पे क्लिक करेंगे तो Supplier वाइज डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट वाइज डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। बैक टू summary पे क्लिक किया, यहाँ पे summary पे आ गया। इसके अलावा अगर आपका कोई ITC अदर ITC है, जैसे कोई डेबिट नोट है तो आपको यहाँ पे डेबिट नोट दिख जाएगा। आपने यहाँ पे कोई अगर बी टू बी अमेंड किया है इनवॉइस, उसकी डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगी। B to B debit note amend किया है उसकी डिटेल यहाँ पे दिख जाएगी, ठीक है। इनवर्ट सप्लाई फ्रॉम ISD से है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगी, उसकी इनवॉइस की डिटेल और उसकी अमेंडमेंट की डिटेल, ठीक। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको inward supply liable to reverse charges, जो रिवर्स चार्जेस वाली आपकी सप्लाई है वो दिख जाएगी, जैसे बी टू बी से कितनी है, ठीक है, डेबिट नोट से कितनी है, इनवॉइस का अमेंडमेंट हुआ है उससे कितनी है, ठीक है, डेबिट नोट का अमेंडमेंट हुआ है उससे कितनी है। उसके बाद इंपोर्ट ऑफ गुड्स की डिटेल दिख जाएगी अगर आपने कोई इंपोर्ट किया होगा, ठीक है। Import goods from overseas, overseas से अगर आपने इंपोर्ट किया है तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगी।
इंपोर्ट ऑफ गुड्स है, अमेंडमेंट है तो उसकी डिटेल यहाँ पे दिख जाएगी। इंपोर्ट ऑफ गुड्स है एस ई जेड यूनिट से है तो उसकी डिटेल दिख जाएगी, और एस ई जेड यूनिट का कोई अमेंडमेंट है तो उसकी डिटेल दिख जाएगी। ये सारी डिटेल जो है वो आइस गेट से उठा लेगा, ठीक है। उसके बाद बात करें ITC रिवर्सल, अगर कोई आपका ITC रिवर्सल है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे दिखेगा, जैसे क्रेडिट नोट का है तो वो यहाँ पे दिख जाएगा आपको, क्रेडिट नोट से अमेंडमेंट है तो उसका यहाँ पे आपको दिख जाएगा, रिवर्स चार्ज का है उसका आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है दोस्तों। रिवर्स चार्ज का अमेंडमेंट है तो वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा, क्रेडिट नोट का अमेंडमेंट हो तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। इसका यूज़ करके आप इजीली रिकन्सिलेशन बना सकते हैं और रिकन्सिलेशन बनाने में आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। सामने वाला पर्सन, सामने वाला सप्लायर जैसे ही आप अपनी वो आउटवर्ड सप्लाई को डिक्लेयर करेगा तो आपकी इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे ऑटो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो उसी प्रकार से अपनी आप थ्री बी को बना सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, थ्री बी के लिए बता रहा है कि आपको थ्री बी में कौन कौन सी हेडिंग में क्या क्या चीज़ें दिखानी होगी। इसको आप पीडीएफ में भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो इसका जो पीडीएफ फॉर्मेट है वो भी डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हैं इस प्रकार से पीडीएफ फॉर्मेट आ जाएगा। ये देख सकते हैं दोस्तों GSTR-2B का, ठीक है। आपको डिटेल में भी बताएगा क्या क्या चीज़ें क्या है, क्या क्या आपको करना चाहिए। देखो इंस्ट्रक्शन भी दे रहा है हेडिंग्स का, तो आप इसको भी पढ़ सकते हैं, इसको भी समझ सकते हैं, ठीक। उसके बाद ऊपर आ जाते हैं, यहाँ से आपको अगर आपको excel में डाउनलोड करना है, excel पे क्लिक करेंगे तो ये डिटेल जो है excel में खुल के आ जाएगी सामने, ठीक है। तो इससे आपको रिकन्सिलेशन करने में आसानी होगी। मंथली आप मंथ वाइज इसको आप डाउनलोड करके चेकिंग कर सकते हैं, रिकनसाइल कर सकते हैं अपने बुक्स का। इसमें अलग अलग टेबल्स है, जैसे कि पहले स्टार्टिंग में इंस्ट्रक्शन हो गया, बेसिक डिटेल आ गई, ITC अवेल की डिटेल आ गई यहाँ पे, ठीक है, ITC not avail की डिटेल यहाँ पे आ गई, बी टू बी की डिटेल आ गई कि बी टू बी आपका जो इनवॉइस है वो क्या कौन कौन से हैं, बी टू ए इनवॉइस कितने हैं, क्रेडिट नोट का इनवॉइस कितना है, आईएसडी कितना है। तो ये जो है बहुत अच्छी चीज़ है, इससे बहुत ज़्यादा हेल्प होगी रिटर्न को बनाने में या रिकन्सिलेशन करने में। सो दोस्तों ये वाली जो टेबल है वो ITC अवेलेबल, मतलब यहाँ पे आपको ITC मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आता है ITC not available, मतलब कि यहाँ पे वो इनवॉइस आ जाएंगे जो जहाँ जिसके बेसिस पे आप ITC को क्लेम नहीं कर सकते, जिसका आपको ITC नहीं मिलेगा, यहाँ पे वो इनवॉइस आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि आपका हो गया सप्लाई फ्रॉम रजिस्टर्ड पर्सन से बी टू बी इनवॉइस का कौन सा ऐसा इनवॉइस है जिसका आप ITC नहीं ले सकते हैं, डेबिट नोट कौन सा ऐसा है जिसका नहीं ले सकते हैं, इनवॉइस कोई अमेंडमेंट में है उसका नहीं ले सकते हैं, इनवर्ट सप्लाई आईएसडी से है तो उसका नहीं ले सकते हैं, या रिवर्स चार्ज वाला है तो उसका आप नहीं ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, कुल मिला के इस वाली टेबल के अंदर वो वाले ITC आ जाएंगे जो ITC अवेल नहीं किया जा सकता या फिर जिसका रिवर्सल करना है, और यहाँ पे इस वाली टेबल में वो ITC आ जाएंगे जिसको जिस जिसका ITC आप क्लेम कर सकते हैं और जिसका आपको रिवर्सल नहीं करना है। जिस ITC को आप क्लेम कर सकते हैं या रिक्लेम करना है तो आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पे अगर कोई रिवर्सल है वो आपको यहाँ पे इसके अंदर दिखेगा, कोई अगर आपका रिवर्सल है तो, ठीक है। जैसे डेबिट नोट का रिवर्सल दिख सकता है आपका, ठीक है। डेबिट नोट सामने वाला जैसे डिक्लेयर करता है तो उसका आपने ITC ले लिया होगा तो वो डेबिट नोट के थ्रू आपको यहाँ पे उसका रिवर्सल दिखेगा, तो आप उसको रिवर्स कर सकते हैं, ठीक है। दैट मीन्स उसका ITC आप नहीं ले सकते, उसको आपको थ्री बी के अंदर रिवर्स करना पड़ेगा, ठीक है। या फिर कुछ ऐसे इनवॉइस होंगे जिसके ऊपर ITC आप नहीं ले सकते तो उसकी डिटेल दिख जाएगी, ठीक है। रिवर्सल की डिटेल इसके अंदर दिख जाएगी और ITC अवेलेबल की डिटेल जो आपको ITC क्लेम करना है वो इसके अंदर दिख जाएगी। ऑल टेबल पे क्लिक करेंगे तो टेबल वाइज आपको यहाँ पे डिटेल दिख जाएगी, ठीक है। ये है Supplier wise. अब यहाँ से आपको क्या करना है, टेबल्स को लेना होगा कि आपको कौन कौन सी टेबल चाहिए। जैसे आपको यहाँ पे इनवॉइस वाली टेबल चाहिए तो इनवॉइस वाली टेबल दिखेगी, ठीक है। अगर आपको आईएसडी क्रेडिट वाली टेबल चाहिए तो आईएसडी क्रेडिट वाली टेबल दिखेगी। जो टेबल चाहिए आप टेबल वाइज ले सकते हैं, या फिर समरी पे क्लिक करेंगे तो आप समरी वाइज रिपोर्ट को देख सकते हैं। तो ये सर दोस्तों बहुत अच्छी चीज़ है, इसके थ्रू अपने आप थ्री बी को, इसमें क्या है दोस्तों, सामने वाला बंदा अपनी रिटर्न फाइल करता है आउटवर्ड सप्लाई, उसके बेसिस पे आपकी यहाँ पे ऑटो ड्राफ्ट एक ITC Statement बन जाती है कि किसका आपको ITC क्लेम करना है, किसका नहीं करना है, किसका रिवर्सल करना है, सारी चीज़ें आपको इस टेबल के अंदर दिख जाएगी। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। दोस्तों जाइए पोर्टल पे और जाके इस फॉर्म GSTR-2B का यूज़ कीजिए और यूज़ करके आप अपने बुक्स का रिकन्सिलेशन कर सकते हैं, थ्री बी को बना सकते हैं, रिटर्न को प्रिपेयर कर सकते हैं, रिटर्न को रिकनसाइल कर सकते हैं। तो ये था एक अपडेट जो मैं आपके सामने लेकर आया। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।